हलो फ्रेंड्स वालकम इन नेक्स नाइन न्योस मैं हूँ आपकी होस्ट शित्रा लेकर खाजर हूँ हमारा आज का खास प्रोग्राम स्टार लाइफ स्टार लाइफ में आज हम बात करने वाले हैं आराध्या बचन और उनकी बुवाश श्वेता बचन के बारे में अब दोस्तों यूँ तो बचन परिवार हमेशो ही खबरों का हिस्सा रहता है कब परिवार में क्या हो रहा है परिवार का कौन सा सदस्य इस समय पर क्या कर रहा है और किन खास बातों को ले कर वो चर्चा में हैं इन सब बातों के बारे में हम अक्सर ही बात करते रहते हैं तो वहीं आए दिन ही हम इनके आपसी रिष्टों को ले कर भी बाते करते रहते हैं लेकिन आज हम सबसे जरूरी बात करने वाले हैं अराध्या बच्चन और उनकी बुवा श्वेता बच्चन के संभंधों के बारे में गोर करें तो आपको भी पता चुरेगा कि आज तक भी श्वेता बच्चन ने अराध्या के साथ कोई फोटो क्लिक नहीं कराई है उनके इस बिहेव से हमेशा ही सवाल उठते हैं इन दोनों के समंधों पर जहां दोस्तों जहां बच्चन परिवार हमेशा ही एक साथ मज़र आता है एक दूसरे के साथ इनकी तस्वीरे भी वाइरल होती रहती हैं लेकिन वहीं श्वेता बच्चन ने आज तक भी अराध्या के साथ कोई सिंगल फोटो क्लिक नहीं कराई है यह बात काफी हैरान करती है लेकित बिल्कुल सच है आज के इस खास प्रोग्राम में हम दोनों बुवा भती जी के इस रिष्टों के बारे में बात करने वाले हैं कि क्या श्वेता बच्चन अराध्या को पसंद नहीं करती क्या श्वेता अराध्या से जलती है आज किस खास प्रोग्राम में हम आपको बताएंगे इन्हीं सब खबरों के बारे में तो चलिए बिनादेर की शुरुआत करते हैं इस खास प्रोग्राम की अब यूँ तो बच्चन फैमिली हमेशा ही खबरों में रहती है बच्चन परिवार का कोई ना कोई सदस्य है आए दिन ही चर्चा का विशे रहता है फिर वहीं बात चाहे क्यों ना हूँ अमिताब की या फिर बात क्यों ना हूँ उनकी लाटली पोती अराध्या बच्चन की सारा परिवार किसी ना किसी बात को लेकर चलचामे रहता है लेकिन आज हमें खास बात पर चलचा करने बाले हैं और वो है अराध्या बच्चन संग उनकी बुआ श्वेता बच्चन के रिष्टे जहां दोस्तों जहां क्यूट सी अराध्या बचन के साथ हर कोई काफी खुश रहता है उन्हें हर कोई बेहद प्यार करता है बचन परिवार के हर सतस्य के साथ अराध्या के क्यूट क्यूट सी तस्वीरे वाइरल होती ही रहती है तो वहीं अगर देखा जाए तो बुआ श्वेता बच्चन के साथ अराध्या की शायद ही कोई तस्वीर हो जहां अगर गोर करेंगे तो आप ही यही पाएंगे कि जहां अराध्या बच्चन अपनी ममी एश्वर्या के साथ तस्वीरे क्लिक कराती है दादू अमिता बच्चन के साथ भी उनकी तस्वीरे आती हैं तो पिता अभिशेक के साथ तो उनको अकसर ही देखा जाता है लेकिन अगर गोर किया जाए तो श्वेता बच्चन के साथ अराध्या की कम ही तस्वीरे देखने को मिलती है जिसके बाद सवाल ये उठता है कि क्या श्वेता बच्चन अराध्या को पसंद नहीं करती है शायद इसी वज़र से इन दोनों की कोई भी तस्वीर सामने नहीं आती वहीं जोहां अराध्या के बारे में बच्चन परिवार का हरसदस से बात करता नजर आता है हर सदर से अराध्या से बेहज प्यार करता है इस बारे में भी जाहिर करती हैं लेकिन वहीं श्वेता बचन ने ना कभी अराध्या के बारे में कुछ कहा और ना ही कभी उनके साथ अपनी कुछ तस्वीरों को शेयर किया अब भई ये सवाल उठना तो लाजमी है कि क्या सच में बुआ श्वेता प्यार नहीं करती है राधिया बचन से और उन्हें देख कर वो चड़ती है जिसकी वज़ा से वो उनके साथ कोई भी तस्वीर श्यर नहीं करती लेकिन बता दे कि इस बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता क्योंकि श्वेता बचन जो कम ही लाइम लाइट में नजर आती है उन्हें कम ही कहीं भी देखा जाता है तो इस बारे में आज तक उन्होंने कुछ भी नहीं कहा है वहीं बच्चन परिवार से भी कभी किसी नहीं ऐसी कोई स्टेटमेंट नहीं दी है कि एशवर्या की बेटी अराध्या और श्वेता के रिष्टे कैसी है हाला कि अगर देखा जाए श्वेता और एश्वर्या के रिष्टो को लेकर रिपोर्ट्स की माने तो इन दोनों के बीच अन्बन चलती ही रहती हैं और इन खबरों को तब साधा उडान मिली जब एश्वर्य अबिशेक के नए अपार्टमेंट की तस्वीरे सामने आई थी इन तस्वीरों को देखकर ये कहा जाने लगा था कि अब एश्वर्य अपतिय विशेक और बेटी अराथ्या के साथ बच्चन परिवार से दूर हो जाएंगी हलाकि अगर देखा जाए तो आज तक भी इस परिवार को एक साथ देखा जाता है लेकिन वहीं सवाल हमेशा उठता रहा है अराथ्या और श्वेता बच्चन के रिष्टों पर लेकिन बता दे इस बारे में कोई भी पुस्टि नहीं की गई है इस बारे में कुछ भी नहीं कहा जा सकता कि अराथ्या और श्वेता के आप से संबंद कैसे हैं झाल झाल बच्चन फैमिली बीटाओं की धुरानी मानी फैमिली है परिवार का हर सदस्य किसी ना किसी बात को लेकर खबरों में रहता है तो साथ ही बता दे वैसे तो सारा ही परिवार फिल्मी दुरिया से तालुकात रखता है अगर कोई नहीं रहता है लाइम लाइक में तो वो अमित तो अराध्या संग भी उनको कम ही देखा जाता है लेकिन उनकी तस्वीर वाइरल हो रही है जिसमें श्वेता नज़र आ रही है अराध्या के साथ और इस दोरां दोनों विदेश में नज़र आई अब फोटो देख कर दो लग रहा है कि अराध्या बुव असंग का भी मस्ती कर रही है लेकिन साधे उता दे कि अश्वार्या भी इस दोरां उनके साथ ही है और तीनों भी काफी खुश लग रही है इस दोरां प्योटिक वें रैश्वार राय बच्चत जो अपनी बेटी के स साथ देखा चाला है तो वहीं गोर्मों की अराथ्या और एश्वार्या की तस्वीरे अक्सर ही वायरल होती रहती है अराथ्या अपनी मा की तरह ही हमेश्या कापनी लविंग पोस्ट देती नजर आई तो कई बार एक दूसरे को किस करते हुए भी इन दोनों की फोटोस किस करते हुए और उनकी फोटोस सोचल मीडिया पर वायरल भी हुए जिसके लिए उन्हें प्रोल भी किया गया तो हाल ही में एक बार पर से एश्वार्या ने बीटी के साथ ऐसी ही तस्वीर शेयर की जिसमें वो अराथ्या को किस करते हुए नजर आई लेकिन एक बार फिर से दोनों को इस बात के लिए ट्रॉलिंग का शिकार हुआ पड़ा है निश्वार्या को फिर से कहा जो रहा है कि उनको अपनी बेटी को इस तरह से किस नहीं करने चाहिए लेकिन वहीं उनको सपोर्ट भी कापी किया जाता है कि वो उनकी बेटी है और ये उन दोनों के बीच का अप्ताल है तो किसी भी तीसरे शक्स को इन दोनों के बीच बोड़ने का कोई भी हग नहीं स्टार्ट यूर कारियर विख अज़्ट जहां दोस्तों बिल्कुल सही सुना आपने यानि अब इन बातों से तो यहीं साफ होता है कि श्वेता नहीं करती है अलाध्या को पसद हाला कि जहां काफी समय से एश्वार्या और श्वेता के रिष्टों को लेकर खबरे आती हैं तो कहीं न कहीं कहा जाता है कि एश्वार्या और श्वेता के रिष्टों को चलते ही अराध्या संग उनकी बुआ के रिष्टे सही नहीं है लेकिन अगर देखा जाए तो परिवार के किसी भी सदस्य ने कोई बात नहीं कही हैं जिससे हमेशन ही इनके रिष्टव पर लगता है कोशन मार्क तो वहीं दूसरी तरफ बता दे कि अश्वय्या की उनकी नंद श्वेता की बेटी नव्या के साथ तो संबन्द बेहद अच्छे हैं श्वयता की बेटी अगर आप भी देखेंगे तो आपको कभी भी श्वेता के साथ अराधिया की कोई भी तसफीर नजर नहीं आएगी तो दोस्तो यह था हमारे आज प्रोग्राम में एब इसी के साथ मुझे दिजया इजाजत और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना पूले अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और गोटर, पीजियो एडिटर, कैमरा मैं या स्क्रिप राइडर, तो हमें संपर्च करें